स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। देखिए इस वीडियो में देखेंगे Class 9 का Math का 40 मोस्ट VVI इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा। जी हाँ, जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा, इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। देखिए इस वीडियो का हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा क्योंकि ऐसा ही प्रश्न जो आपका है एग्जाम में आने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले Math का जो पेपर है आपका 5 मई को होगा, जो कि सेकेंड सीटिंग में लिया जाएगा। समय है 2 पीएम से लेकर 5:15 पीएम तक। देखिए Math के साथ आपको एक और पेपर दिया जाएगा जो कि आपका साइंस का होगा, उसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, अगर ना देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लीजिएगा। और आपका फर्स्ट सीटिंग का जो पेपर है दो गो, हिंदी और इंग्लिश का, उसका भी वीडियो मैंने अपलोड कर दिया, ना देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसे भी जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए टोटल क्वेश्चन की बात करें तो 40 है और टोटल मार्क्स की बात करें तो 40 है, यानी पर क्वेश्चन पर आपको एक नंबर दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए Math का जब आपका पहला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है। देखिए वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि हर एक प्रश्न इस वीडियो का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए जो आपका पहला प्रश्न निम्न में से कौन अभाज्य संख्या है, तो अभाज्य संख्या जो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा 2, यानी 2 आपका जो है अभाज्य संख्या में आता है। उसका बाद देखिए आपका नेक्स्ट प्रश्न है 2 नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि दो पूर्णांकों का गुणनफल हमेशा होता है, तो दो पूर्णांकों का गुणनफल हमेशा क्या होता है, तो पूर्णांक होता है, यानी सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए इस वीडियो का पूरी अच्छी तरह से एक एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा। देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न 3 नंबर का जो प्रश्न है कि पाई किस प्रकार की संख्या है, तो पाई जो आपका है किस प्रकार की संख्या है। देखिए ऑप्शन है प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, परिमेय संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए पर पाई जो है आपका अपरिमेय संख्या, तो अपरिमेय संख्या इसमें ऑप्शन नहीं है, एग्जाम में रहे तो अपरिमेय संख्या मारिएगा। देखिए इसमें नहीं तो इनमें से कोई नहीं, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद देखिए आपका 4 नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि वास्तविक संख्या क्या है, तो वास्तविक संख्या जो आपका परिमेय भी होता है और अपरिमेय भी, यानी ए और बी दोनों आपका सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट नंबर जो 5 नंबर का प्रश्न क्या दिया है कि देखिए ए 2 तथा 3 के बीच निम्न में से कौन सी परिमेय संख्या होगा, तो 2 और 3 के बीच आपका परिमेय संख्या कौन सा होगा, तो डी हो जाएगा पाँच बटा में दो, आपका परिमेय संख्या हो जाएगा 2 और 3 के बीच में।
तो देखिए दो और तीन के बीच आपका पाँच बटे दो परिमेय संख्या कैसे हो जाएगा। देखिए पाँच को आपको दो से डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, तो दो और तीन के बीच टू पॉइंट फाइव ही आता है, यानी डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा पाँच बटा में दो। उसका बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका छः नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि दो का पावर माइनस तीन बराबर, तो दो का पावर माइनस तीन बराबर में है। देखिए जो आपका पावर है वो माइनस में है, तो आपका जो आंसर होगा वन पहले हो जाएगा। उसके बाद देखिए दो का तीन बार गुना करेंगे, दो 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 तीन बार, तो आपका हो जाएगा एट, यानी एक बटा में आठ हो जाएगा आपका सही। तो यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा एक बटा में आठ। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर है सात नंबर का प्रश्न दिया है कि देखिए इनमें से कौन एक बहुपद है, इनमें से कौन एक बहुपद है। तो देखिए आपका सात का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी टू एक्स का पावर फाइव और प्लस थ्री एक्स का power four plus four x plus three है, जो आपका है एक बहुपद है। उसके बाद देखिए आठ नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि इसमें आपको निम्न में से कौन, निम्न में से किस बहुपद का एक शून्यांक दो है, निम्न से किस बहुपद का एक शून्यांक जो आपका दो है। तो आठ का देखिए सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए एक्स माइनस दो है, आपको बराबर में आपको जीरो कर देना है, तो एक्स बराबर में आपका चल जाएगा माइनस में तो इधर प्लस में, यानी जो आपका एक्स का दो का शून्यांक हो जाएगा, यानी निम्न से किस बहुपद का एक शून्यांक, तो एक्स माइनस दो का एक बहुपद का एक शून्यांक दो है। उसका बाद देखिए नौ नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि बहुपद x square minus three x का power cube minus five x का घात है। देखिए घात जहाँ भी पूछे आपको तो जिसका पावर सबसे अधिक रहेगा उसी को घात में लिख दीजिएगा, इसमें आपको किसी प्रकार का गलती नहीं होने वाला। तो देखिए इसमें घात सबसे ज़्यादा कौन है, तीन है, तो तीन आपको लिख देना, यानी डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा तीन। उसका बाद देखिए दस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि पी एक्स बराबर five x square minus two x plus seven हो, हो तो पी में वन का मान है। देखिए इसमें आपको पी में वन का मान बैठाना, यानी देखिए जहाँ जहाँ एक्स है आपको वहाँ वहाँ आपको वन बैठा देना है। तो देखिए five x square, five x x में आपको एक रहना है, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, तो फाइव गुना एक आपको फाइव ही हो जाएगा। उसके बाद देखिए माइनस टू गुना में एक्स है, तो एक्स का एक हो जाएगा तो टू गुना एक हो जाएगा आपका दो। उसका बाद देखिए प्लस सात का सात हो जाएगा। उसका बाद देखिए आपको जो है पाँच और सात कितना हो जाएगा आपको बारह, और बारह में से दो गया आपको दस हो जाएगा, यानी आपका जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा आपका दस। उसका बाद देखिए ग्यारह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि देखिए ग्यारह नंबर में प्रश्न है टू एक्स का cube minus five x square minus two x.
फिर देखिए minus two x plus five में आपको एक्स स्क्वायर का गुणांक है, तो देखिए आपको एक्स स्क्वायर कहाँ लिखा है, इसमें कहीं पर भी आपको एक्स स्क्वायर नहीं लिखा है, तो एक्स स्क्वायर का जो आपका गुणांक हो जाएगा वो आपको ज़ीरो हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन जो आपका है सही हो जाएगा। उसका बाद देखिए जो आपका बारह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि किसी बहुपद पी एक्स बराबर x square plus x minus two को एक्स प्लस टू से विभाजित किया जाता है तो शेषफल होगा। तो देखिए जहाँ भी आपको शेषफल का बात करता है तो देखिए कैसे निकालिएगा। सबसे पहले x प्लस टू जो आपका दिया गया है इसको बराबर में ज़ीरो कर दीजिएगा, और उसके बाद देखिए x प्लस में दो है तो इधर जाएगा तो माइनस में आपका दो हो जाएगा, तो x का मान कितना निकला माइनस दो, और इसमें जहाँ पर भी आपका x है वहाँ पर माइनस दो को बैठाइए। जैसे माइन एक्स स्क्वायर तो माइनस दो का स्क्वायर आप लगाइए, उसके बाद देखिए प्लस फिर माइनस दो और फिर आपको माइनस दो, तो इसका देखिए माइनस दो का स्क्वायर आपका कितना हो जाएगा चार। उसका बाद देखिए माइनस एक्स था तो माइनस दो था तो माइनस दो का दो हो जाएगा। उसका बाद देखिए माइनस दो यहाँ पर भी हो जाएगा, तो चार का चार माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस चार और चार चार कट गया तो यानी ज़ीरो आपका हो जाएगा। देखिए आपका शेषफल कितना निकला ज़ीरो, तो सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा ज़ीरो। उसका बाद देखिए तेरह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि x square minus nine x plus k का एक गुणनखंड एक्स माइनस वन है तो एक के का मान क्या होगा। तो देखिए आपको ये समीकरण दिया है, उसमें एक्स माइनस एक एक्स माइनस एक है तो के का मान क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग करेंगे एक्स माइनस एक है आपका तो बराबर में इसको ज़ीरो दे देंगे, तो एक्स का मान कितना हो गया, एक्स का मान आपका एक निकल आया। उसका बाद देखिए जहाँ पर भी आपका एक से वहाँ पर क्या बैठाना है, अब एक बैठाना है, तो एक्स का स्क्वायर है यानी एक का स्क्वायर हो जाएगा। उसका बाद देखिए माइनस नाइन एक्स एक तो नौ गुना में एक हो जाएगा प्लस के का के हो जाएगा। उसका बाद देखिए एक का स्क्वायर एक होता है और माइनस नौ और प्लस के, मतलब देखिए माइ नौ नौ को एक से गुना करें तो नौ ही आएगा। उसका बाद देखिए एक माइनस नौ, एक में से नौ गया तो माइनस आठ हो जाएगा प्लस में के हो जाएगा। उसका बाद देखिए माइनस एट को जो है उधर ले जाएंगे तो आपका माइनस में चिन्ह है तो इधर प्लस आ जाएगा यानी आठ हो जाएगा, तो के बराबर कितना निकल गया आठ, तो आपका बी ऑप्शन से हो जाएगा के बराबर आठ हो जाएगा, के का मान आठ हो जाएगा। उसका बाद देखिए चौदह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का एक का गुणनखंड है तो x square minus x minus six का गुणनखंड है।
तो देखिए आपका गुणनखंड पूछा है x square minus x minus six का, तो आपको सिक्स को जो है एक्स स्क्वायर से गुना करना है तो कितना आ जाएगा सिक्स का एक्स स्क्वायर। इसको आपको साइड में ही मान में रखना है। तो सबसे पहले लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस, फिर देखिए सिक्स स्क्वायर को ऐसा तोड़िए कि आपका जो है माइनस एक्स आ जाए। तो देखिए थ्री एक्स लिखेंगे, उसका बाद देखिए प्लस टू एक्स लिखेंगे, उसका बाद माइनस सिक्स। तो देखिए आपका जो आ जाएगा, तो देखिए एक्स स्क्वायर था minus three x plus two x minus six. तो आपको क्या करना है, देखिए इसमें से आपको कॉमन निकालना है एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स में, तो आपको एक्स कॉमन निकलेगा तो इधर आ जाएगा एक्स माइनस थ्री। उसमें आप फिर आपको देखिए इसमें आपको कॉमन निकालना है तो आपका कॉमन क्या निकलेगा, टू निकल जाएगा। तो इधर आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, जो आपका टर्म है ये टर्म ये टर्म बराबर हो गया। तो देखिए उसका बाद जो आपका हो जाएगा एक्स, रुक जाइए, एक्स प्लस टू और एक टर्म क्या था आपका एक्स माइनस थ्री, ये आपका गुणनखंड हो जाएगा x square minus x minus six का। तो देखते हो ऑप्शन में कहाँ लिखा है, तो देखिए ऑप्शन डी नंबर में लिखा है एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू। देखिए इसको हम पहले लिख देते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं होगा, आप बाद में पहले लिख सकते हैं। उसका बाद देखिए आपका जो ग्यारह नंबर का, सॉरी पंद्रह नंबर का, पंद्रह नंबर में आपको जो दिया गया है एक आकृति आपको दिया गया है। तो चलिए इसका क्वेश्चन की तरफ हम लोग चढ़ते हैं। देखिए पंद्रह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि बिंदु एल का निर्देशांक क्या होगा, तो एल का निर्देशांक आपका पूछा है क्या होगा। तो चलिए आकृति में चलते हैं। तो आकृति में देखिए एल का निर्देशांक आपको कहाँ है, तो देख सकिए सबसे पहले आपको देखना है एक्स में क्या है, उसका बाद देखना है वाई में क्या है। तो देखिए एल जो आपका यहाँ दिया है एक्स में आपका जो है माइनस पाँच है, तो माइनस पाँच को पहले लिखना है। फिर वाई में देखिए वाई में जो आपका दिया है माइनस चार, उसका बाद माइनस चार लिखना है। सबसे पहले आपको एक्स लिखना है, उसका बाद वाई। तो देखिए ऑप्शन सी जो आपका सही हो जाएगा माइनस पाँच और माइनस चार आपका जो एल का निर्देशांक है। देखिए आपका सोलह नंबर का प्रश्न है कि बिंदु एस की कोटि क्या है, तो कोटि के बात है तो y का मान हो जाएगा। तो एस की कोटि क्या, चलिए आकृति में देखते हैं। तो बिंदु एस का कोटि पूछा तो देखिए एस यहाँ लिखा है, ये आपका एक्स हो गया और ये आपका वाई हो गया, तो कोटि वाई को बोलते हैं। तो माइनस चार जो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा, एस का कोटि माइनस चार। तो देखते हो ऑप्शन में कहाँ लिखा है, तो देखिए एस की कोटि माइनस चार था, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, माइनस चार हो जाएगा। उसका बाद देखिए आपका सत्रह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि बिंदु बी की भुज क्या है? तो इसमें भुज पूछा है तो भुज आपका एक्स हो जाएगा और कोटि क्या होता है आपका वाई। तो बिंदु बी का भुज क्या होगा? तो चलिए आकृति में देखते हैं। तो देखिए बिंदु बी का भुज आपका हो जाएगा एक्स में कहाँ है तो चार है, तो आपका बी का भुज क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। तो देखते हैं ऑप्शन में चार कहाँ पर लिखा है। तो देखिए आपका सत्रह नंबर का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी चार हो जाएगा। देखिए फिर अठारह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि निर्देशांक तीन माइनस चार द्वारा पहचाना गया बिंदु है। तो देखिए सबसे पहले तीन जो है एक्स में आ गया और माइनस चार जो है वह वाई में आ गया। तो सबसे पहले तीन देखेंगे, उसके बाद माइनस चार देखेंगे तो द्वारा पहचाना गया बिंदु है। तो चलिए आकृति में देखते हैं। तो देखिए आकृति में आपको ढूंढना है कि एक्स में तीन रहना चाहिए और वाई में माइनस चार। तो ये कोटि किसके द्वारा पहचाना गया बिंदु? तो ये एस द्वारा पहचाना गया निर्देशांक बिंदु। तो देखिए इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आपका अठारह का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी एस, तीन और माइनस चार द्वारा पहचाना गया बिंदु एस है। उसका बाद देखिए उन्नीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि कार्तीय कार्तीय तल में क्षैतिज रेखा को क्या कहते हैं? तो उसको एक्स अक्ष कहते हैं, यानी ए ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा उन्नीस का। उसका बाद देखिए बीस नंबर का जो प्रश्न है कि मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होगा? तो मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है, एक्स भी जीरो और वाई भी जीरो, यानी डी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। फिर देखिए इक्कीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि दो कोमा जीरो रेखिक समीकरण two x plus three y बराबर के का एक हल है तो के का मान क्या होगा? तो के का मान पूछा, देखिए एक्स में आपका दो दिया है और वाई में आपका एक्स में दो और वाई में जीरो दिया है, तो इसमें आपको एक्स के जगह वाई दो बैठाना और वाई के जगह जीरो, तो बैठा कर देखते हैं। देखिए दो एक्स है तो दो गुना में दो हो जाएगा, उसका बाद देखिए प्लस थ्री वाई में आपका जीरो तो जीरो हो जाएगा गुना में, उसके बाद बराबर में के, दो से दो गुना करेंगे तो चार और तीन से जीरो को करेंगे तो जीरो बराबर में के, चार बराबर के आ जाएगा, यानी जो आपका के का मान है चार आएगा, यानी ए ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा ए के बराबर चार। देखिए दो बाईस नंबर का जो प्रश्न है कि दो चर वाले रेखिक समीकरण का मानक रूप है, तो दो चर वाले रेखिक समीकरण का मानक रूप आपका बी हो जाएगा option A x plus B y plus c बराबर जीरो जो है आपका रेखिक समीकरण का मानक रूप है दो चर वाले। उसका बाद देखिए जो आपका तेईस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि दो चर वाले रेखिक समीकरण का ग्राफ प्रदर्शित करता है, तो दो चर वाले रेखिक समीकरण का जो आपका ग्राफ प्रदर्शित कैसा करता है, तो एक सरल रेखा ग्राफ प्रदर्शित करता है। तो तेईस का ए ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा।
देखिए वीडियो का स्किप मत कीजिएगा, हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा, क्योंकि ऐसा ही प्रश्न जो आपका एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। उसका बाद देखिए चौबीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि एक्स बराबर पाँच और वाई बराबर दो निम्न में से किस रेखिक समीकरण का हल है। तो देखिए इसमें आपको चारों ऑप्शन में जो है एक्स का मान पाँच रखना है और वाई का मान दो रखना है, और जिसमें बराबर आ जाएगा तो उसी को आपको सही कर देना है। तो हम चार ऑप्शन को नहीं देखते हैं, सीधा इसका सही आंसर को देखते हैं। तो देखिए चौबीस का आपका सही आंसर हो जाएगा सी, एक्स प्लस वाई बराबर एक्स प्लस वाई बराबर सात। देखिए कैसे होगा, एक्स में आपको पाँच रखना है और वाई में आपको दो रखना है, तो बराबर में है सात। तो देखिए सात बराबर में सात, ये आपका हो गया रेखिक समीकरण का एक हल। इसी तरह आपको सब आंसर को चेक करना है। देखिए पच्चीस नंबर का फिर प्रश्न दिया गया है कि रेखिक समीकरण two x plus three y का थ्री वाई बराबर बारह का एक हल है। तो इसमें आपको देखिए टू एक्स दिया है प्लस थ्री वाई बराबर बारह का एक हल है। तो इसमें आपको चारों ऑप्शन को चेक करना होगा। देखिए जैसे तीन है तो इसमें आपको एक्स के जगह तीन बैठाना होगा और दो है तो दो वाई के जगह दो बैठाना होगा। इसी तरह आपको चेक करना होगा। तो चलिए मैं इसका सीधा आंसर की तरफ चलता हूँ। तो पच्चीस का आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। देखिए आपको टू एक्स में तीन बैठाना है तो देखिए दो गुना में तीन हो जाएगा, उसका बाद प्लस थ्री वाई में आपको दो बैठाना है, उसका बाद देखिए बारह, तो देखिए थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा प्लस थ्री टू जा सिक्स और बराबर में बारह था दिया, तो बारह रुक जाइए, तो बारह बराबर बारह हो गया। तो ये आपका एक हल हो गया, यानी बी ऑप्शन जो आपका जो है सही हो जाएगा। इसी तरह आपको चेक करना होगा एग्जाम में, सबसे पहले चेक कर लीजिएगा, उसके बाद आंसर को सही कीजिएगा। तो फिर देखिए आपका छब्बीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि बिंदु दो कोमा तीन कोमा एक्स प्लस वाई बराबर के द्वारा निरूपित रेखा निरूपित रे, निरूपित रेखा पर स्थित हो तो के बराबर क्या होगा। तो देखिए इसमें भी आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक्स का मान आपको दो दिया और वाई का मान तीन दिया, तो बैठा देना सीधा सिंपल सा। यहाँ देखिए यहाँ कोमा नहीं दिया होगा, गलत से हो गया। देखिए एक्स के जगह आपका दो था और वाई के जगह आपका तीन था, बराबर में के था, तो पाँच बराबर में के आ गया, यानी के बराबर पाँच हो गया आपका सही ऑप्शन, यानी डी आपका जो है सही ऑप्शन हो जाएगा, के बराबर आपका पाँच हो जाएगा। फिर देखिए सत्ताईस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि रेखिक समीकरण four x plus three y बराबर बारह का आलेख एक्स अक्ष के किसी बिंदु पर प्रचित किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। तो इसमें भी आपको सभी ऑप्शन को बारीक बारीक से देखना है। देखिए जैसे जीरो और छः, तो सबसे पहले एक्स में आपको जीरो रखना होगा, छः तो वाई में आपको छः रखना होगा। तो हम इसका सही आंसर की तरफ चलते हैं।
तो देखिए सत्ताईस का आपका जो है सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा तीन कोमा जीरो। देखिए इसको बनाकर देखते हैं, चार एक्स में आपको तीन रखना है प्लस तीन वाई में आपको जीरो रखना है और बराबर में आपको बारह देना है। तो चार तीन बारह हो गया और तीन गुना तीन गुना जीरो होगा जीरो बराबर बारह, तो आपको बारह बराबर बारह हो गया। तो ये आपका प्रतिच्छेद करेगा, एक सच के किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा तो तीन कोमा जीरो पर प्रतिच्छेद करेगा, यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा करेक्ट। उसका बाद देखिए अट्ठाईस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि साठ का पूरक कोण का मान क्या होगा। तो देखिए साठ का पूरक कोण का मान क्या होगा, तो पूरक कोण किसको कहते हैं, नब्बे डिग्री को पूरक कोण कहते हैं। तो नब्बे में से साठ चल गया तो कितना आया तीस, यानी ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा तीस डिग्री। उसका बाद देखिए उनतीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि वह कोण जो नब्बे से अधिक तथा एक सौ अस्सी से कम हो कहलाता है। नब्बे से ज़्यादा पूछा और एक सौ अस्सी से कम पूछा है तो आपका अधिक कोण में आ जाएगा, यानी सी ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए जो आपका तीस नंबर का जो प्रश्न है कि उस कोण की माप क्या होगा जो संपूरक जो पूरक कोण के आधे से तीस अधिक हो। तो देखिए इसमें भी आपको सभी ऑप्शन को चेक करना होगा, उसका बाद आपको आंसर पता चलेगा। तो मैं इसका सीधा आंसर की तरफ चलता हूँ। तो देखिए जैसे इसका डी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा पचास डिग्री, कैसे होगा तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए नब्बे डिग्री में से पचास डिग्री आपका जाएगा तो कितना आएगा चालीस डिग्री। तो चालीस का आधा कितना होता है, चालीस का आधा आपका होता है बीस, और आपको तीस अधिक पूछा है तो बीस प्लस तीस कितना हो जाएगा पचास, जो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा पचास डिग्री जो आपका है पूरा कोण के आधे से तीस अधिक है। इसी तरह आपको सभी को ऑप्शन को चेक करना, उसके बाद आंसर को लिखिएगा। देखिए फिर आपका जो इकतीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि नीचे दी गई आकृति में रेखाएं ए बी और सी डी बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती है। यदि angle A O C plus angle B O E बराबर सत्तर हो तो एंगल सी ओ ई ज्ञात कीजिए। देखिए A O C plus B O E आपका सत्तर डिग्री बराबर दिया है, सी ओ ई जो आपको ज्ञात करना है। तो देखिए आपको जो है ए ओ सी आपको और बी ओ ई बराबर आपका कितना सत्तर डिग्री बराबर आपका दिया गया है, तो सत्तर डिग्री बराबर दिया है और ये जो लाइन है सीधा पर रहा है यानी रेखिक युग्म से हो जाएगा। देखिए रेखिक युग्म कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो देखिए दो कोण आपका सत्तर डिग्री दिया हुआ है।
तो देखिए दो कोण आपका 70 डिग्री बराबर में दिया गया है और आपको निकालना क्या है, सी ओ ई निकालना, यानी बीच वाला आपको भाग निकालना है। तो देखिए 180 में 70 आप जब माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए 0 से 0 गया, 8 में 7 गया 1 और 1 बचा तो 1 आपका लिखा जाएगा, यानी 110। तो देखिए बी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा 110 डिग्री जो आपका है सी ओ ई का एंगल सी ओ ई का मान कितना हो जाएगा 110 डिग्री, यानी 31 का जो आपका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उसका बाद देखिए आगे जो 32 नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि नीचे दी गई आकृति में ए बी ए पैरेलल है सी डी हो तो X Y plus X Y X plus Y का मान क्या होगा। ये आकृति में आपको ए बी जो है, ए बी और सी डी जो है पैरेलल है और एक्स प्लस वाई का मान आपको पूछा है। तो देखिए ए बी जो है सी डी का पैरेलल है, फिर दिया आपको एक्स प्लस वाई का मान आपको बताना है। देखिए जो ये 50 डिग्री है और उसका बराबर में कुछ नहीं, तो देखिए 50 डिग्री दिया तो रेखिक मुख से आप लिखा सकते हैं, तो रेखिक मुख कितना होता है 180 डिग्री, तो 180 में 50 जब जाएगा तो कितना आ जाएगा 130 डिग्री आ जाएगा, यानी जो यहाँ वाला जो आपका हो जाएगा 130 डिग्री। उसका बाद देखिए जो आपका 130 है उसी को सीधा कर देंगे, यानी शीर्षाभिमुख से आपका एक्स का मान भी कितना आ जाएगा 130 डिग्री आपका एक्स बराबर भी आ जाएगा। उसके बाद देखिए एक्स जब आपका 130 डिग्री है तो वाई भी कितना हो जाएगा 130 डिग्री। कैसे होगा तो एकांतर अंतः कोण से जो आपका है वाई भी 130 डिग्री हो जाएगा। तो 130 130 कितना होता है तो 260 होता है, यानी डी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। एक्स प्लस वाई का मान कितना हो जाएगा 260 डिग्री। उसका बाद देखिए 33 नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो आपको भी पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। उसका बाद देखिए 34 नंबर का जो प्रश्न है कि किसी त्रिभुज में अधिक से अधिक कितने समकोण हो सकते हैं। समकोण का बात यानी किसी भी त्रिभुज में सबसे कम से कम तो आपको एक ही समकोण हो सकता है, तो आपका है सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। देखिए कोई भी आपको प्रश्न समझ में नहीं आता तो कमेंट में बता दीजिएगा, मैं आपको क्लियर करके बताऊंगा। उसके बाद देखिए आपका 35 नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि ए बी बराबर क्यू आर, बी सी बराबर पी आर और सी ए बराबर पी क्यू है तो देखिए ऑप्शन में देखते हैं ए में ए बी जो है क्यू आर के बराबर दिखाना है, तो ए बी शुरू में है और क्यू आर जो है इसमें बाद में है, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। उसके बाद देखिए बी ऑप्शन में देखिए ए बी लास्ट में है और क्यू आर जो है सीधा है, यानी ये भी आपका ऑप्शन गलत हो गया। सी में देखते हैं, देखिए बी शुरू में है और ए लास्ट में है, और इसमें देखते हैं इसमें आपका रहना चाहिए आर शुरू में और क्यू बाद में, तो देखिए आर के बाद पी है यानी सी ऑप्शन भी आपका गलत है, तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी या सी आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त से कोई नहीं, ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। फिर देखिए छत्तीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन त्रिभुज के सर्वसम की कसौटी एक कसौटी नहीं है। तो देखिए साइड एंगल साइड है, एंगल साइड एंगल है और साइड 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 है, लेकिन side side angle side side angle ये नहीं है, यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। उसका बाद देखिए आपका सैंतीस नंबर का प्रश्न दिया गया है कि दो त्रिभुज सर्वसम होते यदि इन त्रिभुजों के दोनों कोण के युग्म बराबर हो तथा वह भुजा जिस पर दोनों कोण बन रहे हैं बराबर हो तो किस प्रकार का सर्वसम होगा। मतलब आपको दो गो कोण दिया है और एक भुजा आपका दिया गया है, तो ये जो आपका कौन सा एंगल से कौन सा सर्वसम कसौटी से बराबर हो जाएगा, तो सैंतीस का आपका सही ऑप्शन हो जाएगा क्या, तो सैंतीस का आपका सही ऑप्शन हो जाएगा option A, angle side angle, यानी दो कोण दिया है और एक भुजा है जिस पर कोण बन रहे हैं, तो एंगल साइड एंगल से ये जो त्रिभुज है वह सर्वसम हो जाएंगे, सर्वसम। उसका बाद देखिए अड़तीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण होता है, तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कैसा होता है, तो साठ डिग्री का प्रत्येक कोण होता है समबाहु त्रिभुज में, यानी ए ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा साठ डिग्री। उसका बाद देखिए अड़तीस नंबर का जो प्रश्न, उनचालीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वसम होते हैं। देखिए इसमें तीनों भुजा के बराबर की बात करा, दूसरे त्रिभुज के तीनों भुजाओं के बराबर, तो तीन भुजा यानी सीधा हो जाएगा आपका साइड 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 नियम से सर्वसम कसौटी हो जाएगा। उसका बाद देखिए आपका अंतिम प्रश्न चालीस नंबर का कि आकृति में त्रिभुज बी ओ सी तथा त्रिभुज ए ओ डी सर्वसम के किस नियम से सर्वसम होंगे। तो देखिए इसमें आपको राइट एंगल दिया है और इसमें भी आपको राइट एंगल दिया है, तो राइट एंगल दिया है यानी आर एच एस का फॉर्मूला लग जाएगा। तो देखिए R H S C option में यानी आर एच एस नियम से ये त्रिभुज बी ओ सी और ए ओ डी जो है सर्वसम त्रिभुज हो जाएंगे। देखिए यहाँ से आ गया बी ओ सी ये त्रिभुज हो गया और ए ओ बी ये ए ओ डी ये त्रिभुज आपका आर एच एस नियम से सर्वसम हो जाएंगे। देखिए इसी तरह आपका मैथ का भी चालीस भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो समाप्त हो गया और इससे पहले हिंदी का, इंग्लिश और साइंस और सोशल साइंस का वीडियो अपलोड हो चुका है, उससे ज़रूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट एक और वीडियो में।